जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य की रचनाओं से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है कि वैदेही वनवास किसकी रचना है। देखिए ये रचना से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो वैदेही वनवास ये जो रचना है वह किसकी है, तो आपका सही आंसर है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है प्रेम वाटिका के रचनाकार का नाम बताइए। तो प्रेम वाटिका के रचनाकार कौन है, तो आपका सही आंसर है रसखान। रसखान आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है त्रिधारा किसकी रचना है। देखिए त्रिधारा ये जो रचना है ये रचना किसकी है ये आपके लिए बताना है, तो आपका सही आंसर है सुभद्रा कुमारी चौहान। अगला क्वेश्चन है चित्रलेखा के रचनाकार कौन है। चित्रलेखा, बिल्कुल सही। तो चित्रलेखा के जो रचनाकार हैं वह हैं भगवती चरण वर्मा। भगवती चरण वर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, आकाशदीप के रचनाकार कौन है। तो आकाशदीप के रचनाकार यहाँ पर बताना है, तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद आपका सही आंसर है। वैशाली की नगर वधू, वैशाली की नगर वधू ये जो रचना है ये किसकी रचना है, तो आपका सही आंसर यहाँ पर चतुरसेन शास्त्री आपका सही आंसर होगा। चतुरसेन शास्त्री आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है पीली आंधी किसकी जो है रचना है, ये रचना बताना है किसकी रचना है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है प्रभा खेतान। प्रभा खेतान आपका सही आंसर है। पीली आंधी ये जो रचना है प्रभा खेतान आपका सही आंसर है। जिंदगी नामा किसकी रचना है, जिंदगी नामा ये रचना किसकी है, तो आपका सही आंसर होगा यहाँ पर कृष्णा सोबती। कृष्णा सोबती आपका यहाँ पर सही आंसर होगा कृष्णा सोबती। अगला क्वेश्चन है रुकोगी नहीं राधिका किसकी रचना है। रुकोगी नहीं राधिका ये रचना बताइए किसकी रचना है, तो आपका सही आंसर है यहाँ पर उषा प्रियंवदा। अगला क्वेश्चन है समय सरगम किसकी रचना है, तो समय सरगम ये जो रचना है ये रचना है किसकी, आपका सही आंसर है कृष्णा सोबती की। अगला क्वेश्चन है महाभोज किसकी रचना है, महाभोज महाभोज ये जो रचना है ये रचना है किसकी, मनु भंडारी। मनु भंडारी आपका सही आंसर है। एक पति के नोट से, एक पति के नोट से ये जो रचना है ये रचना किसकी है, तो आपका सही आंसर है यहाँ पर महेंद्र भल्ला। क्या है राइट आंसर, महेंद्र भल्ला आपका सही आंसर है। क्या आपके रचनाकार हैं, क्या आपके रचनाकार कौन है ये आपके लिए बताना है, क्या आप, और आपका सही आंसर है यहाँ पर मनोहर श्याम जोशी राइट आंसर है। लालटीन की छत के रचनाकार कौन है, लालटीन की छत, लालटीन की छत के रचनाकार कौन है, तो आपका सही आंसर है यहाँ पर निर्मल वर्मा। अगला क्वेश्चन है कितने पाकिस्तान के रचनाकार कौन है, तो कितने पाकिस्तान के ये रचनाकार आपके लिए बताना है, तो कमलेश्वर आपका सही आंसर है। अर्धनारीश्वर के रचनाकार कौन है, अर्धनारीश्वर के रचनाकार कौन है, विष्णु प्रभाकर आपका सही आंसर होगा। बलचनमा के रचनाकार कौन है, तो बलचनमा, बलचनमा के रचनाकार यहाँ पर आपके लिए बताना है, तो आपका सही आंसर यहाँ पर नागार्जुन। झूठा सच किसकी कृति है? ये कृति बताना है, झूठा सच किसकी कृति है, तो आपका सही आंसर है यहाँ पर क्या है राइट आंसर? यशपाल आपका राइट आंसर है। अमृत और विष के रचनाकार कौन है? तो अमृत और विष के जो रचनाकार हैं वह कौन है? तो आपका सही आंसर है अमृतलाल नागर। अगला क्वेश्चन है मुर्दों का टीला किसकी रचना है? तो मुर्दों का टीला ये जो रचना है रांगेय राघव आपका यहाँ पर सही आंसर है, रांगेय राघव आपका राइट आंसर है। मुक्तिबोध के रचनाकार कौन है? मुक्तिबोध के रचनाकार आपके लिए बताना है, तो मुक्तिबोध के जो रचनाकार हैं वह आपको यहाँ पर बताना है। बताइए क्या होगा राइट आंसर? राइट आंसर है आपका जैनेन्द्र कुमार आपका राइट आंसर है। प्रेत और छाया के रचनाकार कौन है? तो बताइए प्रेत और छाया के रचनाकार यहाँ पर कौन है? तो आपका सही आंसर है यहाँ पर प्रेत और छाया के जो रचनाकार हैं वह इलाचंद जोशी। वयम रक्षाम के रचनाकार कौन है? तो वयम रक्षाम के जो रचनाकार हैं वह कौन है? तो आपका सही आंसर है वयम रक्षाम के रचनाकार हैं चतुरसेन शास्त्री। पतिता की साधना किसकी रचना है? पतिता की साधना महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, पतिता की साधना और ये जो रचना है किसकी? भगवती प्रसाद वाजपेयी आपका सही आंसर है। परीक्षा गुरु किसका उपन्यास है? तो आपका सही आंसर है श्रीनिवास दास आपका राइट आंसर होगा। परीक्षा गुरु किसका उपन्यास है? श्रीनिवास दास। खंजन नयन और मानस हंस के रचनाकार हैं, तो खंजन नयन और मानस का हंस के रचनाकार जो हैं वह कौन है? अमृतलाल नागर। अमृतलाल नागर आपका यहाँ पर सही आंसर है। उग्र तार किसकी रचना है? ये रचना है किसकी रचना है ये आपके लिए बताना है, तो आपका सही आंसर है नागार्जुन। नागार्जुन आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, नागार्जुन राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है आवा किसकी रचना है? तो ये आपके लिए बताना है ये रचना किसकी है आवा, तो आपका राइट आंसर है चित्रा मुदगल, ये आपका सही आंसर है। कट गुलाब किसका उपन्यास है? ये उपन्यास है सबसे पहले तो आपके लिए ये याद रखना है, कट गुलाब क्या है? उपन्यास है। किसका उपन्यास है? तो आपका सही आंसर है मृदुला गर्ग। एक पति के नोट से के जो उप, ये उपन्यास है किसका उपन्यास है? एक पति के नोट से क्या है? उपन्यास है। और आपका सही आंसर इसकी जो है ममता कालिया, एक सॉरी एक पत्नी के नोट से, यहाँ पर एक पत्नी के नोट से ये उपन्यास है ममता कालिया का, और एक पति के नोट्स जो है इसके रचनाकार कौन है अगर पूछा जाए तो महेंद्र भल्ला आपका एक पति के नोट्स, महेंद्र भल्ला आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है? इन्हीं हथियारों से किसकी रचना है? इन्हीं हथियारों से ये जो रचना है किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर जो राइट आंसर होगा क्या होगा राइट आंसर? तो आपका सही आंसर यहाँ पर है कि इन्हीं हथियारों से ये जो रचना है वह है किसकी? आपका राइट आंसर है आपका यहाँ पर क्या है? आपका सही आंसर होगा अमरकांत। अमरकांत आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, अमरकांत राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है विश्रामपुर का संत ये जो किसका उपन्यास है? विश्रामपुर का संत ये जो उपन्यास है तो आपका सही आंसर है श्रीलाल शुक्ल जी का ये उपन्यास है। नाचो बहुत गोपाल के रचनाकार कौन है? नाचो बहुत गोपाल ये जो रचनाकार हैं इसके वह हैं कौन है? अमृतलाल नागर। कौन है? नाचो बहुत गोपाल के रचनाकार अमृतलाल नागर।
अगला क्वेश्चन है, उसने कहा था कहानी के जो कहानीकार हैं या रचनाकार हैं वह कौन है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, क्या होगा राइट आंसर? तो आपका सही आंसर है, तो यहाँ पर सही आंसर है चंद्रधर शर्मा गुलेरी, उसने कहा था। कफन, कफन किसकी कहानी है? कफन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, कई बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है कफन, और आपका सही आंसर है प्रेमचंद, आपका राइट आंसर। परिंदे के रचनाकार कौन है? परिंदे, परिंदे ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। परिंदे के जो रचनाकार हैं वह कौन है? तो आपका सही आंसर है यहाँ पर निर्मल वर्मा, निर्मल वर्मा आपका सही आंसर। मलबे का मालिक किसकी रचना है? मलबे का मालिक ये जो रचना है किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है मलबे का मालिक का राइट आंसर मोहन राकेश। अगला क्वेश्चन है, कामायनी पुनर्विचार की रचनाकार कौन है? कामायनी पुनर्विचार की जो रचनाकार हैं वह है मुक्तिबोध, मुक्तिबोध आपका सही आंसर है। फांसी किसकी, जो फांसी कहानी के रचनाकार कौन है? फांसी कहानी के कहानीकार कौन है? आपके लिए बताना है फांसी, बताइए क्या होगा सही आंसर? तो आपका सही आंसर है जैनेन्द्र कुमार, जैनेन्द्र कुमार आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिध्वनि किसकी रचना है? प्रतिध्वनि ये रचना है किसकी रचना है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, प्रतिध्वनि किसकी रचना है? तो आपका सही आंसर है यहाँ पर जयशंकर प्रसाद। काठ का सपना, काठ का सपना ये जो रचनाकार कौन है इसके? काठ का सपना के रचनाकार यहाँ पर आपके लिए बताना है, तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर यहाँ पर मुक्तिबोध। कोट, कोठरी की बात के रचनाकार कौन है? कोठरी की बात, तो आपका सही आंसर क्या होगा? कोठरी की बात के रचनाकार जो हैं वह हैं कौन? अज्ञेय, अज्ञेय आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, बिखरे मोती के रचनाकार कौन है? तो बिखरे मोती महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, बिखरे मोती के जो रचनाकार हैं वह हैं कौन? आपका राइट आंसर यहाँ पर है सुभद्रा कुमारी चौहान। पीली छतरी वाली लड़की किसकी कहानी है? पीली छतरी वाली लड़की ये जो कहानी है ये याद रखना है, ये कहानी है और ये किसकी कहानी है? तो आपका सही आंसर है यहाँ पर उदय प्रकाश। उदय प्रकाश सिक्का बदल गया है किसकी रचना है? सिक्का बदल गया है ये रचना बताना है किसकी रचना है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्या है राइट आंसर? कृष्णा सोबती। कृष्णा सोबती आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही राइट आंसर बताया। अगला क्वेश्चन, प्लेग की चुड़ैल कहानी के कहानीकार कौन है? तो प्लेग की चुड़ैल कहानी के कहानीकार जो हैं वह कौन है? तो आपका सही आंसर यहाँ पर है, क्या है राइट आंसर? तो बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर बताया है, प्लेग की चुड़ैल की कहानी के कहानीकार हैं भगवान दीन। भगवान दीन। हंसा जाई अकेला के रचनाकार कौन है? तो हंसा जाई अकेला के जो रचनाकार हैं वह हैं कौन? मार्कंडे आपका राइट आंसर होगा, मार्कंडे। प्रतिशोध कहानी के रचनाकार कौन है? तो प्रतिशोध कहानी के जो रचनाकार हैं वह आपको यहाँ पर बताना है। तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, राइट आंसर है आपका यहाँ पर प्रतिशोध कहानी के दूधनाथ सिंह। दूधनाथ सिंह आपका सही आंसर है। सीट नंबर छः किसकी कहानी है? है? तो ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सीट नंबर छः किसकी कहानी है? तो आपका सही आंसर है ममता कालिया। ममता कालिया आपका सही आंसर है। कुछ आप बीती कुछ जग बीती किसकी रचना है? कुछ आप बीती कुछ जग बीती ये जो रचना है वह किसकी रचना है? तो आपका सही आंसर भारतेंदु हरिश्चंद्र।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पर मरकील के रचनाकार कौन है? ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, मरकील के रचनाकार। तो आपका यहाँ पर सही आंसर यहाँ पर होगा यशपाल। यशपाल आपका सही आंसर है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए हैं रचनाओं से संबंधित। अगर इसी प्रकार की और वीडियो अगर आपके लिए चाहिए तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि इसी प्रकार की और वीडियो आप रचनाओं से संबंधित जो है लाएं, तो इसी प्रकार के बहुत सारे वीडियो आपको लाएंगे। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन थे अपने। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जय हिंद।